जै मातादी आज में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ शिरी दुर्गा शक्त शती पार्ट से प्रथम अध्यायत मेदा रिशी का राजा सुरोतर समाधी को बगवती की महिमा बताते हुए मधू कैटप का वद प्रथम चरितर के ब्रह्मा रिशी महाकाली देवता गायत्री चंद नंदा शक्ती रक्त दंती का बेच अगने तत और रिग्वेत स्वरूप है श्री महाकाली देवता की प्रसंता के लिए प्रथम चरितर में जब में विन्योग किया जाता है भगवान विश्णु के सोजाने पर मधू और कैटप को मारने के लिए कमल जन्मा ब्रह्मा जी ने जिनका स्वन किया था उन महाकाली देविका में स्वन करती हूँ वे अपने दस हाथों में खड़क, चक्र, गदा, वान, धनुष, परिक, शूल, पुशुन्डी, मस्तक पर संख धारन करती हैं उनके तीन नेत्र हैं वे समस्त अंगों में दिव्वे अभुशनों से विवोशी थैं के शरीर की करांती, नील मणी के समान है तथा वे दस मुख और दस पैरों से युक्त हैं मारकेंडे जी बोले सूर्य के पुत्र सावेंड जो आठ़पे मनु कहे जाते हैं उनकी उत्पत्ति की कथा विस्तार पुर्वक कहता हूँ सुनो सुर्य कुमार महावाग, सावर्नी, भगवती महामाया के अनुखरे से जिस परकार मनवंतर के स्वामी हुए वही प्रसंग सुनाता हूँ पूर्म काल की बात है, सुरोचित मनवंतर के सुरत नामके एक राजा थे जो चैतर पंच में उत्पन हुए थे उनका समस्त भूमंडल पर अधिकार थवे परजाग का अपने और से पुत्रों की भाति धर्म पुरुबक पालन करते थे तो भी उस समय कोल विद्वन्ची नामके शत्रिय उनके शत्रू हो गए, राजा सुरत की दंडनीती बड़ी ही प्रवल थी, उनका शत्रों के साथ संग्राम हुआ, यद भी कोला विद्वन्ची संख्या में कम थे तो भी राजा सुरत में उनसे परास्त हो गए, तब वे य प्रिस्ट, बलवान और दुरात्मा मंद्रियों ने वहां उनकी राजधानी में भी राज के सेनाओर खजाने को हत्या लिए, सुरत का परवत नश्ट हो चुका था, इसलिए शिकार खेलने के वहां ने गोड़े पर सवार हो, वहां से अकेले ही एक घने जंगल में चले जहां कितने ही हिंसक जी परम, शांथ भाव से वहां रहते थे, मुनी की बहुत से शिश से उस बन की शोवां बढ़ा रहे थे, वहां जाने पर मुनी ने उनका सतकार किया और वे उन मुनी स्रेश्ट के आश्रम पर इधर धर विचरते वे कुछ काल तक रहे, फिर ममता से आ की मद की बर्षा कराने वाले और शुरूविर था वहां मेरा मेरा पर धान हाती, अफशत्रों के आधीन होकर ना जाने किस बिखोगता होगा, जो लोग मेरी किरपा, धन और भोयन पाने से सदा मेरे पीछे पीछे चलते थे वे निश्चा ही अब दूसरे राजाओं का करते होंगे, उन अपवई लोगों के द्वारा सदा खर्च होते रहने के करण अत्यंत कर्ष्ट से जमा को किया हुआ, मेरा खचाना भी खाली हो गया होगा, यह तधा और भी कई बात है, राजा सुरत में जंतर सोचते रहते थे, एक दिन उन्होंने वहां मिपरबर मेधा क आश्रम के निकर्ट एक वैशे को देखा और उनसे बूझा भाई तुम कौन हो, यहां तुम्हारे आने का क्या करण है, तुम क्यों शोकरस्त और अन्वने से दिखाई पड़ते हो, राजा सुरत का यह प्रेम पुरवक कहा हुआ बचन सुनकर वैशे ने विनीत भाब से उ मेरे विश्वसने बंधों ने मेरा ही धन लेकर मुझे दूर कर दिया, इसलिए दुखी होकर मैं वन में चला आया है, यहां रहकर मैं इस बात को नहीं जानता कि मेरे पुत्रों की इस तरी की और स्वज़नों कुछलता है या नहीं, इस समय घर में वे कुछल से रहते हैं, या थवा उन्हें कोई कष्ट है, वे मेरे पुत्र कैसे कुछल से रहते हैं, या थवा कोई कष्ट है, क्या हुए सदाचारी है, या थवा दुराचारी हो गया, राजन ने पूचा, जिन लोभी इस तरी पुरस आदिक के धन के कारण, घर से बाहर निकाल दिया, उनके प्र प्रती सने, पती के प्रती प्रेम, तो था आत्म जन के प्रती अनरा को तेजान जली दे दी है, मुझे घर से निकाल दिया है, उन्हीं के प्रती मेरा हिर्दे, मैं इतना सने है, महा मते, बुणहीन बंदों के प्रती भी जो मेरा चित इस परकार प्रेम मुगन हो रहा है, य के लिए में क्या करूं मारकंडे जी कहते हैं ब्रहमन तर्दनतर राजाओं में स्रेश्ट सुरद और वह समाधी नामक वैश्ट दोनों साथ साथ मेधा मुनिके शेवा में वस्तित हुए और उनके साथ यथा योगि नियाए कूलन विनाए पुर्वख वरताब करके बैठी त और राज्य मेरे हाथ से चला गया उसमें और उसके संपूर्ण अंगों मेरी ममता बनी हुई है मुनिक सेस्टर यह जानते वेवे की वह मेरा नहीं है अग्यान की भाती मुझे उसके लिए दुक होता है यह क्या है इधर यह वैश्ट भी घर से अफवानित होकर आया है इसक में परत्यक्ष दोस्त देखा गया है उसके विशय के लिए भी हमारे मन में ममता जलीद अकर्शन पैदा हो रहा है महाभाग हम दोनों समझदार है तो भी हमें से जो मुह पैदा हो रहा है यह क्या है विवेक शुर्न पुरुस की भाती मुझ में और इनमें भी यह मूरता परत्यक्ष दिखाई देती है रिशी बोले महाभाग विशय मार का ग्यान तद्धर सब जीवों का है इसी प्रकार विशय भी सब के लिए अलग अलग है कुछ प्राणे दिन में नहीं रहते दिखते दूसरे रात में नहीं दिखते तथा कुछ जीव ऐसे हैं जो दिन और पक्षियों की होती है तथा जैसी मनुश की होती है बैसे ये उन मेरे पक्षियों आदी की होती है तथा अन्ने बाते भी प्राया सम दोनों में समान ही होती है समझ मुने पर भी इन पक्षियों को देखो ये स्वैम भुक से बिड़ित होते वे भी महोवश बच्चों की चो सार में इस्थिती बनाए रखने वाली भगवती महा माया के प्रभाव द्वारा वंता में वहवर से युक्त मुग के गहरे गर्त में गिराए गए हैं इसलिए इनमें आशर्क नहीं करना चाहिए जगदीश्वर भगवान विष्णों की योग नित्रा जो भगवती महा माया है उन्हीं से ये जगत मुहित हो रहा है वे भगवती महा माया देवी ग्यानियों के विचित को बलपूर्वा खिचकर मूर में डाल देती है वही संपूर चराचर जगत के स्रिष्टी करती हैं महा माया कहते हैं वे भगवी कौन है ब्रह्मन उनका अभी भवक कैसे हुआ था उनके चरेटर कौन कौन से हैं ब्रह्मर भेताओ वे स्रिष्ट महार से उनилась देवी का जैसा प्रभवाभ हो जैसा स्रूप हो और जिस परकार प्रदों माः हाओ हो है सब आपके मुझसे में सुनो यद्दपी वे नित्ते और अजन्मा है तथा भी जब देटाओं का कारे सिद्ध करने के प्रकट होती हैं उस समय लोग में उत्पन हुई कहलाती है कल्प के अंत में जब संपून जगर एक वर्ण में निंगमगन हो रहा था तब सब के परभू भगवान विष्णु शेशना के शया विछाकत योग निद्रा का आसरे ले सो रहे थे उस समय उनके कानों के महल से दो भेंकर असुर उत्पन होई जो मदू और कैटप के नाम से विख्या थे वे दोनों ब्रह्माजी का बद करने को तयार हो गए भगवान विष्णु के नाभी में विराजमाद परजापती ब्रह्माजी ने जब उन दोनों को भयानक असरों को अपने पास आया और भगवान को सोया हुआ देखा तब एकापरचित होकर उनोंने भगवान उन्हीं भुवती निद्रा देवि की भगवान ब्रह्मा स्तुती करने लगे। ब्रह्मा जी ने कहा। ओक अधित तीन मात्राओं के रूप में भी तुमीी स्थीत हो। इन तीन मात्रों केताय bisISS रूप निथत अर्ध मात्रा है उनक्या विशेश हो नहीं किया जाता, वहे भी तुमीं हो, देवीं तुमीं इस विश्य ग्रमान को धारन करती हो, तुमें इस जगद के सुष्टी होती है, तुमें से इसका पालन घूता है, तुमीं इसका पालन बना लेती हो जग जननी देवी इस जगत की उत्पती के समय तुम सिश्टी सुरूपा हो पालन काल में स्थिती सुरूपा हो और कल पांतर के समय संगहार सुरूपा धरन करने वाली हो तुम्हा विद्या महा माया महा मेदा महा स्मृती महा महुह रूपा महा देवी और महा सु शांति और समाव भी तुम ही हो तुम खड़क धारनी शूल धारनी घोर रूपत तक गदा चक्र शंक और धनुस धारन करने वाली बान शुंडी और परिग ये सब तुम्हारे ही अश्ट्र हैं तुम सौमे और सौमेतर हो इतना ही नहीं जितने भी सौमे और सुंदर प्रदार उन सबकी जो शक्ति है वह तुम ही हो ऐसे अवस्था में तुम्हारी सुद्ध क्या हो सकती है जो इस जगत के सिष्टी पालन और संगार करते हैं उन भगवन को भी आपने निद्रा के मुह में डाल दिया तब तुम्हारी सुद्ध करने में यहां कौन समर्थ हो सकता है मु मुहों में डाल दो और चग्दीश और भगवान बिश्टी को सीखर ही जगा दो साथ ही इनके भीतर इन दोनों महान असरों को मार डालने की बुद्धी उत्पन कर दो रिशी कहते हैं राजन जब ब्रहमा जी ने वहां मदू और कैटप को मारने के उद्धे से भगवान बि के जल में शेश नाकी सया से चाग उटे फिर उनों ने उन दोनों असरों को देखा वे दुरात्मा मदू और कैटप अत्यंत बलवान और प्रकरमी थे और प्रोध से लाल आखे किये हुए ब्रहमा जी को खा जाने के लिए उद्धे उद्धे भगवान शरी हरी ने उठकर साथ पांच हजार वर्सों तक केवल बाहु युद्ध किया वे दोनों भी अत्यंत बल के गारण उनमक्त हो रहे थे इदर महा माय ने भी उन्हें मों में डाल रखाता है इसलिए प्रवान विश्णों से कहने लगे हमार तुम्हारी वीरता से संतुस्ट हैं तुम हम लोगो उसे कोई वर मांगो श्री भगवन बोले यदि तुम दोनों मुझ पर प्रसन हो तो अब मेरे हाँ से मारे जाओ बस इतना सही मैं ने वर मांगा है यहां दूसरे किसी से क्या वर लेना है रिशी कहते हैं इस परकार धोखे में आ जाने पर जब उन्होंने संपूर जगत में जल ही जल देखा तब कमल लेन भगवान ने कहा जहां प्रतिमी जल में डूबी होई ना हो जहां सुखा स्थानों वही हमारा वद्द करोरिशी कहते हैं तब पतास्तों कहकर शंग चक्र और गदा धरन करने वाले भगवान ने उन दोनों के मस्तक अपनी चांग पर रखकर इस परकार ये देवी महामाय ब्रह्मा जुबिस्तोती करने पर स्क्रायम प्रकट होई थी अब पुन्हें तुम इनके प्रभाव का वरन करता हूं सुनो इस परकार श्री मारकंडे पुराण में सारवणिक मर्मंतर की कथा के अंतरकर देवी महत्तमे में में वधु कैटव बद नामक पहला अध्याई पूरा हुआ शेरी दुर्गा शप्तशती स्पार्ट से दूसरा अध्याई देवताओं के तेसे देवी का प्रधु भाव और महिसासुर की सेना का वद ओम मध्यम चरित्र के विश्नु रिशी महाकाली देवता उस्टिक छंद्र शकमरी शक्ति महिसासुर मरदनी भगवती महाल अश्मी का भजन करती हूं जो अपने हाथों में अक्षमाला फरसा गदा बाण वच्र पदिन धनुष कुंडी का दंड शक्ति खडग ढाल शंक घंटा मधू पात्र शूल पाश और चक्र धन करती है रिशी कहते हैं पूर्पकाल में देव कि सेना महावली असरों को परास्त हो गई थी पर संपूर्ण देवताओं की जीत कर महिसासुर इंद्र बन बैठा था तब तब पराजित देवता पर परजापती भ्रहमाजी को आगे करके उस थान पर गए जहां भगवान शंकर और विश्नु विराजवान थी देवताओं उन दोनों देविश्रों से विस्तार पुर्वक कह सुनाया वे बोले भगवान महिसा सुरे इंद्र अगनी वायू चंद्रमाय यम वनुर तता अन्य देवताओं के अधिवकार को छीन कर स्वयमी सबका अधिश्ठाता बन बैटा है उस दुरात्मा महीश ने समस देवताओ आपको स्वरक से निकाल दिया है अब वनुशों की भाती प्रित्मेर पर बिचरते हैं देवताओं की है सारी करतुत हमने आप लोगों से कहस नाई है अब हम आप सब की सरण में आए हैं उनके बत का कोई उपाय सोची इस परकार देवताओं के बच्छन सुनकर भगवान व देवताओं के शरीर से भी भारित तेज उत्पन हुआ यह सब मिलकर एक हो गया महान तेज का वह पुझे जौला इमान सा परवत सा दिखाई पढ़ रहा था देवताओं ने दिखा कि वहां उनकी जौलाएं संपूर दिशाओं में व्याप्त हो रहे हैं संपूर देवताओ जो तेज था उनसे उन देवी का मुख परकट हुआ यह राज के तेज से उनके सिर के बाल निकले श्री विश्नुमभवान के तेज से उनकी भुझाएं उत्पन हुई चंद्रमा के तेज से दोनों स्तनों का तता इंद्र के तेज से मद्र भागा प्रदु वहाबुआ वरुन के तेज से जंगा और पंडली तरफिमे के तेज से मितम भाग परकट हुआ ब्रमा जी के तेज से दोनों चरण और सूरे के तेज से उंगलियां हुई वस्वों के तेज से हाथों के उंगलियां और कुबेर के तेज से नासी का परकट हुई उन देवी के दाद परजापती के तेज से और तीन नेतर अगनी के तेज से परकट हुए उनकी बुहें संद्या से संद्या के और और कान वायू के तेज से उत्पन हुए इसी परकार अन्य देवता के तेज से भी उस कल्यान में देवी का अभी भाब हुआ था देंतर समझ देवताओं के तेज पुंच से परकट हुई देवी को देखकर महिसा सुर्प के सताय हुए देवता बहुत प्रसंद हुए पिनागधारी भगवान शंकर ने अपने तिसूर से एक तिसूर निकालकर दिया फिर भगवान विश्वन ने भी अपने चक्र में से एक चक्र उत्पन करके भगवती को अरपन किया वरों ने भी शंक भीट किया अगनी ने उने शक्ते दी वायों ने धनुझ और वान आदी भरी विद्धो तरकस परदान किये सहस्त नेत्रों वाले देवराज ने कमंडलू भीट किया सुर्य ने देवी के समस्त रूम रूम में किर्णों का तेज भर दिया क्राल ने उन्हें क्यमक्ति हुई ढाल और तलवार दी सीवर समुझ ने उजवल हार था कि कभी न जीर होने वाले दो दीवे वस्तर भीट किये साथ हिनों ने देवे चुड़ अभी देवी शुकरमा ने उन्हें अत्या निर्मल फर्टसा भीट किया साथ ही अने एक परकार के अच्ट्र अभेद कवच दिये इनके सिवा मस्तक और वक्ष तल पर धारन करने के लिए कभी न कुबलाने वाले मालाएं दी जल्दी जल्दी ने उन्हें सुंदर कमल का बुशित नाघार भीट किया इसी फरकार जब अने देवताओं भी अखुजन भीट और अस्वास दे कर देवी का सम्वान किया तस पाशा उन्होंने बारंबर अठास पूरवक सुच्चे स्वर्ट से गरजना की उनके भेंकर नाते संपूर आगास पूंज उठा देवी का है अतेत उजवर्स वर्ट से किया हूँ असी नात कभी संबाह ना सका अकास उनके शामेर लगो परती धूने लगा उनके परती जो भी परती धूनी जोड़दार परती धूनी होई जिससे संपूर विश्व में हलचल मच गई और समुदर काप उठे फिरत में डोने लगी समस्थ परवत ही ने लगी उस समय देवताओं ने 38% के साथ सी वाइनी भगती से कहा देवी तोहारी जाय हो साथ ही बहर शियों ने वक्ति बागते बिनावन को कर उनके उनका स्तावन किया संपूर देवताओं को सोप ग्रस देख देते गड़ागनी समस्थ सेनाओं को की लक्ष की और दोड़ा और आगए पहुचकर उसने देखा कि जो अपनी प्रभा से तीनों लोगों को परकाशित कर रही थी उनके चड़नों के भार से प्रिसमी दबी जा रही थी माथे की मुकट के में आकास से रेखा खिची जा रही थी तताव वे अपने धुनुस के कि तंकार से साथो पातालों को शुब्ध किये दे दी थी देवी अपनी हजार पुजाओं से संफूर्ध दिसाओं को अच्छादित करने के खड़ी थी ततधनतर उनंके साथ दैत्यों का युद शिड़ गया। नाना परकार के आश रत्रों से प्रहर से संपूर्ट दिसाइं उद्वासित होने लगी चिक्छुर नामक महान असुर महिसासुर का सिना नायक तवे देवी के साथ यूद करने लगा अन्य देत्यों की चैतुर गड़ी सिना साथ लेकर चामर भी लड़ने लगा साथ हजार र गोड़ों से घीरा हुआ बाशकल नामक देते भी उनकी संपूर्ट ग्रोवें से लड़ने लगा नामक राक्षस परिवातिक नामक राक्षस हाथी सवारों गुर्ट सवारों के साथ अन्य दलों तथा एक करोड़ रत्यों सहीद सेना लेकर यूद करने लगा भी डाल नाम लेना से घीरा हुआ था हुए देवी के साथ तोमर भींद पाल शक्ति मुशल खडग पर्शू और पटिच आदी असत्रों का प्राहर करते हुए युद्ध कर रहे थे कुछ देप्तियों ने उन पर शक्ति प्राहर किया और कुछ लोगों ने पाश फेके तो तक कुछ लोग पर परश्रम या ठकावर तरंच मातर भी नहीं था देवता और रिशीन की स्तूति करने लगे बे भगवती परमेश वरी देटों के शरीर पर अशत्रों की बर्शा करती रही देवी का बहांसी भी क्रोध में भरकर गर्दन के बालों को हिलाता हुग असरों की सिना में इस असरों का समान करने लगे देवी की शक्ती के बड़े वेवे गण असरों का सिनाश करते हुए कि नगाड़ा और शंगादी बजाने लगे उन सग्राम महाँचसम में कितने ही गण मिटंग बजा रहे थे तन देवी के तिरुशूर से गदे से शक्ती की वर्षा और खड़क आदी के साथ सेकड़ों महां दित्यों का संगार कट डाला कितनों को घंटे के हैंकर नाथ से मुर्चित करके मार गिराया बहुत तेरे देत्यों को पास सेवान कर घर्चीटा कितने ही देत्यों की तीखी तरवार के मार से दो टुकड़े हो गए कितने ही देत्यों की चोट से विस्टिक करने लगे असरों कि उस कमर तूट गई बाज की तरह जपटने वाले देवी पिंडग देवी गर्ण अपने प्राणों से हाथ धोने लगे कि नहीं कि बहाँ छेने भीन हो गए कितनों की गर्दने कट गए कितने ही तैतियों के मस्तक कट कट कर गिरने लगे कुछ कितने ही देवी को एक बहाँ एक पैर और एक लेतर वाले करके दो टुक्रों में देवी ने चीर डाला कितने ही देटे के मस्तक कट जाने पर भी गिरकर उठ जाते और केवल धड़क धड़के रूप में अच्छे अच्छे हथियार हाथ मेले देवी के साथ युद करने दूसरे महाँ देटे ठहरो ठहरो ये कहते हुए देवी को युद केले ललकारते थे जहां वह घोर संग्राम हुआ था वहां की धरती देवी के गिराये को रत हाथी घोड़े और अस्रों की लासों से ऐसे पढ़ गई थी कि वहां चलना फिरना असंबब हो गया था देटों की शेना में हाथी गोड़े और अस्रों के शरीर में इतनी अधिक मात्रा में रख पात हुआ था कि वह थोड़ी ही देर में वहां खुन की बड़ी बड़ी नदियां बहने लगी चक्दंबा ने अस्रों को रिशाल सेना को चंबर में नश्ट कर दिया ठीक उसी तर जैसे त महां देतों के साथ ऐसा यूद किया जिससे अकाश में खड़े हुए देवता गण भी उन पर बहुत प्रसक हुए और फूल बर्चाने लगे इस परकार शरी मारकंडे पुराण में शर्वाने मनमंतर की कथा के अंतरकत देवी मात्र में महर महिसा सुर की सेना का बद नमक अध्याय पूरा हुआ जय मातादी आगमें आपके साथ शेयर करने वाली हूँ श्री दुर्गा शप्थ शती पार्शय त्यतिय अध्याय सेना पतियों सहित महिसा सुर्कवबद जगदंपा के श्री अंगों की क्रांती उदैकाल के सहस्त्रों सूर्य के समान है वे लाल रं पत्रों से शोबित मुखाविन की बड़ी शोबा हो रही है उनके मस्तक पर चैद्रमा के साथ ही रहतन में मुखुत बंधा हुआ है तधावे कमल के यासन पर विराजमान है ऐसी देवी को मैं भक्ति पूलबग पर नाम करती हूँ रिशी कहते हैं देतों के सेना को इस परक बानों की बरसा करने लगा जैसे बादल मेरूगिरी के शिखर पर पानी की धार बरसा रहा हो तब देवी ने अपने बानों से उसके बान समुन को अनाया से काट कर उसके घोड़ों को तसार्थियों को भी मार डाला साथ ही उसके धनुस तत्हा अत्यंत उची ध्वजा को भ देवी की पाई बुजा में बड़े बेक से प्रहर किया राजन देवी की बहाँ पर पहुचते ही वैतलवार तूट गए फिर तो क्रोध से लाल आखे कर उस राक्चस ने शूल हाथ में लिया और उसे उस महादेते ने भगवती भदर काली के उपर चलाया वैसूल अकास से गिरते हुए सूरे मंडल की भाती अपने देश से प्रजलित पो उठा उस शूल को अपनी और आते देवी ने भी शूल का प्रहर किया उससे राक्चस ने शूल के सेकड़ों टुकड़े हो गए साथी महादेते शिक्चुर की भी धचिया उड़ गई है प्राणों से हां द बैठा मैसा सूर की सिनापती उस प्राकर मिर शिक्चुर के मारे जाने पर देवताओं को पीड़ा देने वाला चामर हांती पर चड़कर आया उसने भी देवी के उपर शक्ती का प्रहर किया कि दू जगदंबा ने उसे अपने हुंकार से आहते मिनिश प्रहाब परभाब क अधर के ततकार प्रित्मी पर गिरा दिया शक्ती तूटकर गिरी हुई देख चामर को बड़ा क्रोध हुआ हुआ है अपने शूल चलाया कि देवी ने उसे भी अपने पानो दौरा काड़ डाला इतने महीं देवी का से उचलकर हांती के मस्तख पर चड़ बैठा उस देख के साथ खूब जोर लगाकर बाखू युद करने लगा वे दोनों लड़ते लड़ते हाथी से प्रित्मी पर आगए और अत्यान में करोध में भरकर एक दूसरे पर बड़े भैंकर प्रहर करते हुए लड़ने लगे तरसी बड़े बेग से आकाश किया और उचला और उधर से गिरते समय उसने पंचों की मार से चामर कसिड धर से अलग कर दिया इसी परकार उदग भी शिला और विक्ष आदी की मार खाकर रन भूमें देवी की हाट से मारा गया और कराल भी दातों, मुकों, थपड़ों की चोट से धराशाई हो गया क्रोध में भरे हुई देवी ने गदा की चोट से उद्दत का कचुमर निकाल डाला, भिंदपाल ने वाश्वु कल को भी तथा वाणों से तामर और अंधक को मौत के घाट उतार दिया, तीन नेत्रु वाली पलमेश्वरी नेतिर्शुल से उगरास से उगरवीर तथा महा हनुना मकदेत्यों को भी माड डाला, तलवार की चोट से भी डाल के मस्तब को धर से कट, काट की रहे दुर्धर और दुर्मुक इन दोनों को भी अपने वाणों से यमलोग बेज दिया, इस परकार अपनी सेना का संगार होता देख, मैसासुर ने भैसे का रूप धारण कर कि देवी के गणों को तरास देना आरख कर दिया, किनी को थुथुन से माड डाला, किनी के ओपर खोलों का प्रहार करके, किनी को पूच से चोट पचा कर, कुछ को सिंगो से विदीन करके, कुछ गणों को वेक से, किनी को सिहिनात से, कुछ को चक्र देकर, अपने कितने ही निस्वास बायों की जोके से धरासाही कर दिया इस परकार बढ़ों की सेना को गिरा कर वे असले महादेवी के सीब को मारने के लिए छपटा इससे एक जगदंब को बड़ा क्रोध हुआ उधर महाप्रकमी मैसा जोभी क्रोध में परकर धरती को खुड़ों से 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 उन्होंने पाश पेकर उस महान असुर को बांद दिया उस महासंगरा में बंद जाने पर उसने भैसे का रूप त्याब दिया और ततकाल सी के रूप में वह परकट हो गया उस अवस्था में जगदंपा जयों ही उसका मस्था काटने के लिए उद्दत हुई त्यों ही वह खडगधारी पुरुष के रूप में दिखाये देने लगा तब देवी ने तुरंत ही मानों की वर्षा करके ढाल और तलवार के साथ उस पुरुष को भी बेद डाला इतने में वह महान गजराज के रूप में परनित हो गया ता ता अपनी सूर से देवी के विशाल सी को खीचने और करचने लगा खीचते समय देवी ने तलवार से उसकी सूर काड़ डाली तब उस महान देते पुने भैसे का शड़ी धारण कर लिया और पहले की ही भाती चरा-चरा प्राणियों सही तीनों लोगों को व्याकुल करने लगा तब क्रोद में बरिए जगन माता चंडी का बारहं बार उत्तम मधू का पान करने और लाल आँखे करकी हसने लगी उदर वे बल और प्रकम से मध से उनमत हुआ राक्छस गरचने ल जब तक मधू पीती हूं तक तक तू चंबर के लिए खुब गरच ले मेरे हाथ से यही तेरी मित्ती हो जाने पर अब शीग ही देटा भी गरचना करेंगे रिशी कहते हैं योग एकर देवी उश्ली और महादेती के उपर चड़ गई फिर उसने पैर से दबापर उसको सू से उसके कंठ में आगात किया उसके पैरों से दबा होने पर वह सासुर अपने मुख से अभी आदे शरीर का ही बाहर निकला पाया था कि देवी ने उस अपने पर भाब से उसे रोक दिया आदा निकला होने पर भी महादेती देवी से यूद करने लगा तब देवी ने सराय नित्ते करने लगी इस प्रकार श्री मारकंडे पुरान में शार्वानिंग मन्मंतर की कथा के अंतरगत देवी महात्म में महिसा सुर्वाज नामक तीसरा अध्याय पूरा हुआ चौथा अध्याय इंदरादी देवता अध्याय देवी की स्तुती सिद्धी की इक्षा रखने वाला पुर्ष जिनकी सेवा करते हैं तो था देवी जीने सब और से घेरे रहते हैं उन जया नाम बाली दुर्गा देवी का ध्यान करें उनके श्रीयंगों की आवा काले मेर्क के समान है वे अपने कटाक से सत्रू समू को भाय परदान करती है उनके मस्तक पर अबाद चद्रमा की रेखा शोभा पाती है वे अपने हाथों में शंक चक्र के पान और तुच्भू धारन करती है उनके तीन नेतर है वैसी के कंदी पर चड़ी हुई और अपने देह से तीनों लोगों को पड़ी पूर्ण कर रही है रिशी कहते हैं अत्यन प्राकरवी दुरात्मा महिसाथूर्द था उसकी देटे सेना के देवी के हाथ से मारे जाने पर इंद आदी देवता पर नाम के लिए गर्दन तथा कंदी जुगा है समस्देटा और महरशियों की पूजनिय उन जगदंबा को हम भक्ती पुर्वक नमशकार करते हैं हम लोगों का कल्यान करें जिनके अनपम प्रभाव और बल का वर्ण करने में भगवान शेष नाक ध्रमाजी और महादेव जीरी सामर्थ नहीं है वे भगवती चंडिका क इस रद्धा रूप से कुलीन मुनिशों में लच्जा रूप से निवाश करती है उन आप रहुवती दुर्वा को हम नमशकार करते हैं देवी आप संपूर्ण विश्व का पालन कीजिए देवी आपके इस अचिंते रूप का असुनों का नाश करने वाला भारी प्रक्रम का समस्त देवता और देट्यों के समक्षियोद में परकट किये हुए आपके अद्बू चरीतरों का हम किस पर कारणन करें आप संपूर्ण जगत की उत्पती में कारण हैं आप में सत्पूर्ण रजवगुन तमोगुन ये तीनों गुन मौजूद है तो भी दोशों के परकटी हैं देवी संबूर्य यग्यों में इनके उचानल से सब दिवता त्रिप्ति लाग करते हैं वैं सुधा सुहा आप हैं इसके आप ही प्रित्रों की भी त्रिप्तिका हैं अतेव सब लोग आप सब को सदा भी कहते हैं देवी जो मौक्ष की प्राप्ति का साधना है अचिंते महावरत सरूपा हैं समस्त दोसों से रहेत जीतेंदरी तत्र की सार बस तु मानने वरात मौक्ष की अविलाशा रखने वाला मौनी जन निनका अभास करते हैं व्रवक्ति पराविदिया आप ही हैं आप शब्द सरूपा हैं अत्यंत निर्मल रिग्वेद एजुर यजुरवेद और उदगीत के मनुहर पदों के पार्ट से युट सामवेद का सार आप ही हैं आप देवी तरही और भगवती हैं इस विश्व की उत्पति अवं पालन के लिए आप ही वारता के रूप में प्रकट होई हैं आप संपून चकत की घोई पीड़ा नाश करने व वाली भगवती लक्षमी रथा भगवान चंद शेकर द्वारा समानित गोरी देवी आप ही हैं आपका मुख मंद मुस्कान से शोबित निर्मल पून चत्रमा के बिम का अनुकरन करने वाला उत्तम सुवन की मनोहर कांती से कमनिये हैं तो भी उसे देकर मैसा सुर को प्रोध कर दिया यह बड़े आश्यरी की बात है देवी वही मुख जब क्रोध से युक्त होने पर उद्यकाल से चंद्रमा की बाती लाल और तनी होई नहों के करने विक्राल हो उठा तब उसे देकर जो मैसा सुर के प्रांट तुरंट ही निकर गई है उसे भी बढ़कर आश्यरी क आई है क्योंकि मैसा सुर्किये विसाल से ना चंद्वाय में आपके कोप से नस्ट हो गई है सदा अबुद्या परदान करने वाली देवी आप जिन पर प्रसंद रहती है वेही देश में सम्मानित है उन्हीं को धन और यश्की प्राप्ती होती है उन्हीं का धर्म कभी धाने माने जाते हैं देवी आपके किरपा से पनात्मा पूर्श परते दिन अत्यन स्रदा पुर्वक्त सपरकार के धर्मकूल कर्म करता हुआ उसके प्रभाव से स्वर्ग लोग में जाता है इसलिए आपको तीनों लोग में निच्चा ही मनवांचित फल देने वाली है मां उसके उप संसार को सुख मिले ता यह राक्षा स्चिरकाल तक नरख में रहने के लिए घले ही पाप करते ृए इस संग्राम में मित्यूं कूपर हाप रहाया है इस प्रक्ार उनके प्रती आपका विचार अतियंत उत्तम है जो उस्रों की आखे फूट नहीं गई उसका करण यही था कि वो मनुवर रश्मिनों से युक्ति चंद्रमा के समान आनन परदान करने वाले आपके सुन्दर मुपका दर्शन करते हैं देवी आपका शीर दुराचारियों के बुरे वर्दाब को दूर करने वाला है साथ ही य दया प्रकट की है वर्दाइनी देवी आपके इस प्रकन के किसके साथ तुलना नहीं की जा सकती और शत्रों को भैय देने वाला एमम अत्यान मनुवर आपके सिवा और कहा है रदय में किलप और युद्विन शुर्ता ये दोनों बाते तीनों लोग में भीतर केवल आपके करें गंटा की द्वनी और धुनुस की टंकार से हम लोगों की रक्षा करें चंडी के पूर पश्यम और रशिंदिशा में आप हमारी रक्षा करें तथा इश्वरी आपने दिशुल को खमाकर आप उत्तर दिशा में हमारी रक्षा करें तीनों लोगों में आपके जो माता दुगा की स्तुति की तब नंदन वन के दिवी पूर्चों गंद चंदन आदी दौराओं का पूजन किया तब समने मिलकर जगवति पुर्वक दिपे दूपों की सुगंद निवेदन की तब देवी ने प्रसंद बंदन हो कर परणाम करते वे सब देवताओं से कहा इश्वरी इतने पर भी यदि आप हमें वर देना चाहती है तो जब जब हम आपका समर्ण करें तब तब आप दर्शन देकर हम लोगों की महान संकट को दूर कर दिया करें तब परसंद मुखी अम्रीके जो मन इस सोत्रों दौरा आपकी सूती करते हैं वे वित समर्दी और वे वब देने के सासल की धन और इस तरियादी संपती को भी बढ़ाने के लिए आप सदा हम पर प्रसंद रहें प्रेशी कहते हैं राजन देवताओं ने जब अपने ततजगत के कल्यान के लिए भदर काली देवी को इस परकार प्रसंद किया तब ये तधास्तु कहकर वही से अंदर ध्यान हो गई भूपाल इस परकार पूर काल में तीनों लोगों का हिप चाहने वाली देवी जिस परकार देवदाओं के शरी से प्रकट हुई थी वैसा कथा मैंने कह सुनाई है अब पुन्हें देवदाओं का उपकार करने वाली वे देवी दूस्त देटर दश पूरा हुआ पाच्वा अध्यार तेवताओं दौरा देवी की सूती चंड मुन के मुख से अंबिके के रूप की प्रशंता सुनकर शुम का उनके पास दूत भेजना और दूत का निराश लाशना ओम इस उत्तर चरितर के रूद रिशी महा सरसती देटा है धनुश और बान धारान करती हैं शरदेतर के शुबह संपन चंडरमा के सवाजीन की मनोहर करांती है जो तीनों लोकों की अधार भूता और शुम ततब देटों का नाश करने वाली ततब गौरी के शरीर से जिनका प्रकटे हुआ है उन्हा सरसती देवी का में निरंतर कर दी हूं फिशी कहते हैं पुरुकाल में शुम और निशो नामक असरों ने अपने बल के घमन में आकर सची पती इंदर के हाँ से तीन लोगों का राजे चीन लिया वे ही दोनों सूरे चंद्रवा खुबेर यम और बुरून के अधिकारक का भी उपयोग करने लगे वाय और सोचा चब नमबा ने हम लोगों को वर दिया था कि अपती काल में समर्ण करने पर तुम्हारी रक्षा करूंगी यह विचार कर देवता गृदाज माले के पर गए और वहां भगवती विश्नु माया के सुती करने लगे देवता बोले देवी को नमशकार है महा देवी करते हैं वहर तुम्हारी और पिन душ देवी को हम नमशकार करते हैं ने हमारे भार, बार, बार, पर गृदाप बून, बूह रए जगत की अधहर, भृति जो देवी सब प्राणियों विश्णु माया रूप से नाम से जानी जाती है, उनको नमशकार है, उनको बारंबार नमशकार है। जो देवी सब प्राणियों में चाती है, उनको नमशकार है, उनको बारंबार नमशकार है। जो देवी सब प्राणियों में शांती है, उनको नमशकार है, उनको बारंबार नमशकार है। जो देवी सब प्राणियों में करांती है, उनको नमशकार है, उनको बारंबार नमशकार है। जो देवी सब प्राणियों में वृती है, उनको नमशकार है, उनको बारंबार नमशकार है। जो देवी सब प्राणियों में दयार रूप से सिते, उनको नमशकार है, उनको नमशकार है, उनको बारंबार नमशकार है। जो जीवों के इंदर वर्ग की अधिस्ठाथी देवी कही जाती है, सब प्राणियों में सदा व्यापत रहती हैं, वह व्यापती देवी को बारंबार नमशकार है। जो देवी चतने रूप से इस सबून चकुत को बारंबार नमशकार है। पूर काल में अपने अपने अबिश्च की प्राक्ति होने से देवताओं ने जिसके स्थूती की, देवराज इंदर ने बहुत दिनों तक जिनका सेवन किया वह कल्यान की साधना भूता इश्वरी हमारा कल्यान और मंगल करें और सारी अपत्यों का नाश करें। उदर्ण देवताओं से सेताय हुए हम सभी देवताओं जिन पर में शरी को इस समय नमशकार करते हैं तो था जो बक्ति से विनमर को छोदर असमन की जाने पर तक काल की संपूर्ण पर पत्यों कर नाश कर देती हैं वे जिब दंबा हमारा संकर दूर करें। निसी कहते हैं राजन इस परकाश जब देता स्तूति कर रहे थे उस समय परवती देवी गंगाजी के जल में स्नान करने के लिए वहां आई। उन सुंतर भूँ वाली भवती ने देताओं से पूछा आप लोग यहां किसके स्तूति कर रहे हैं तब उन्हें के शरी से परकाश परकट होई शीवा देवी बुली शुम देतियों से तिरस्पित और युद मेने शुम से पराजित हो यहां एकतित हो यह समस देता यह मेरी सुधी कर रहे हैं परवती जी के शरीर से अंबिका का प्रदू भाव हुआ इसलिए वे समस लोकों में कौशिका की परकट होने के बाद परवती देवी का शरीव काले रंका हो गया अतेवे हमाले पर रहने लगी काले का देवी के नाम से विख्यात हुई तर शुम ने शु पता लगाएए वे देवी कौन है और उसे ले आए ले आएए श्रीयों में तो वे रतन हैं उनका परते एक अंग बहुत ही सुन्दर है वे अपने श्रीयंगों की प्रवास संपूर दिचाओं में प्रकास फैला रही है अभी हमाले पर ही मौजूद है आप उसे देख सकते यह सब आपके अपने इंद्र से ले लिया है हंसो से यूड़ा हुआ यह वेमान भी आपके आँगन में शुपा पाता है यह रतन बुत अद्बुत बिमान जो पहले प्रहमाजी के पास था अब आपके यहां लाया गया है यह महापद नामक निधी आपको वेर से शीन आया बरूर का चत्र भी आपके घर में शुपा पाता है तो था यह रत जो पहले परचापती के अदिकार में था वह भी आपके पास मौजूद है दैतेश्वर मित्यों की उत्क्रांत निंदा वाली शक्ती भी आपने शीन लिये था बरूर का पाश समुन रमेने वाले सब परका में देवी है आप इसे क्यों नहीं अपने अधिकार में ले लेते रिशी कहते हैं चन्हून का यह वचल सुनकर शुम ने दे महा देते सुगरीब को दूद बना कर देवों के पात भीचा और का तुम मेरी आगया से उसके सामने ये बाते कहना और ऐसा उपाय करना जिससे प हमारे पास आया हुए उनकी आगया सदा देवता ने देवता भी मांते हैं कोई उनका उलंगा नहीं करता फिस संपूर्ण देवताओं को पराद कर chil Technical जाए उसे संवे संबूर दीलो की मेरी हिजा तेसे संपूर के जाक हूद गया हो तो को में perché Pirthak नहिंग थीनों लोगे न देश्ट रतन हैं वह सब मेरे अधिकार में हैं देवराज इंद्र का वहान एहरावत हांथियों के रतन के समान मैंने चीन लिया है त्यू शागर्षा मंतन करने से जो आश्वरतन उच्छे स्रेवा प्रकट हुआ है उसे देखताओं ने मेरे पैनों पर पढ़ा देखकर समर् हैं देवी हम लोग तुमें सांसार की सड्री में रतन मांते हैं अब तुम मेरे पास आजाओ क्योंकि रतनों को भूब करने करने वाले हम हैं चंचल पटाक्ष्वाली सुन दरी तुम मेरी यह मेरे भाई परकमि निशुं की सेवा में आओ तुम रतन सो रुपा हो मेरा वरन करने से तुम्हारे तुल्ना राइद महान एश्वरे की प्राप्ति होगी अपनी बुद्धि से विचार तुम मेरी पत्नी बचाओ रिशी कहते हैं दूतों के यूं कहने पर कल्यान माई भगबती देवी ने जो इस जगत की धारन करती है मानी मानी कंभीर वाप से मुस्काही और इस परकार बोली देवी ने कहा दूत तुमने सद देखाया इसमें तनी भी मित्या नहीं है सुम्ह तीनों लोगों का स्वामी है और निशुम भी उसी के समान पर आकर में है किन्ट इस विचा में मैंने जो प्रतिया किर ली है उसे मित्या कैसे करूँ मैंने अपने पानी गरन करने इसमें बिलम की क्या वश्कता है दूर बोला देवी तुम घमर्ण से भरी हुई हो मेरे सामने ऐसी बाते ना करो तीनों लोगों में कौन ऐसा पूर्शा जो शुमन शुम के सामने खड़ा हो सके इसलिए तुम मेरे ही कहने से शुमन शुमन के पास चली चलो ऐसा करने से तुमारे गौरब की रक्षा होगी अन्यतर जब केश पकर कर घसिवटेंगे तब तुम्हें परतिस्था को कोना पड़ेगा देवी ने कहा तुम्हारा कहना ठीक है शुम बलवान है और निशुम भी बड़े परक्रमी है कि तु क्या करो मैंने पहले बीना सोचे समझे परतेगिया कर लिये अदर अब तुम चाओ मैंने जो तुम से कहा है वह सब देते रासे आदर कुर्वा कहना फिर वो जो कहते हैं उचित जान पड़ता है करना इस परकर श्री मार्कंटे पिराण में सर्वानिक मुहमंतर की कथा के अंतरगत देवी महत्त में देवी दूद संभाद नामा पांचमा अधियाए पूरा हुआ चठा अधियाए धुम्र लोचनबद मैं सर्व ग्यानेश वर भैरब के अंगे में निवास करने वाली पर्मो क्रिस्टा पद्द पदमावती देवी का चिंतन करता हूँ वे नागराज के आसन पर बैठी हुई है नागों की फनों में शुचुबित हूने वाली मनीों के विशाल माला से उनका देहला उद्रासित हुरा है है सुर्य के समानूं का ते जहती नेतर उनकी शुगा बढ़ा रहे हैं वे हाथों माला, कुम, कपाल और कमल लिये हैं तो उनके मस्तग में आदिचान्दर, मुकुट सुशोबी, थैरिशी कहते हैं देवी का ये कतल सुनकर दूदों को बड़ा अमर्श हुआ उसने देतिराज के पार जाकर समाचार विस्तार पुर्बक कैसना है, दूद के उस बचन को सुनकर देतिराज कुपित हो उठा और देति सेना पर धूर लोचन से बूला, धूम लोचन तुम शीगर अपनी सेना के साथ लेकर जाओ और दूस्टा को केश पकड़कर घसिटे हुए से बल पु माँ पहुचकर उसने हमालें पर रहने वाली देवी को देखा और ललकार कर कहा, अरी तू शुम और निशुम के पास चल, यदि इस समय पर संतार पुर्बक मेरे स्वामे के पास नहीं चलेगी, तो मैं बल पुर्बक जोटा पकड़कर घर चिटते हुए तुझे ले चलू देवी बोली, तुम ये देट्य के राजा ने वेज़ा है, तुम भी बलमान हो और तुम्हारे साथ विशाल सेना भी है, ऐसी देशा में यदि मुझे बलपुर्बक ले चलोगे तो मैं तुम्हारा क्या कर सकती हूँ, निशी कहते हैं, देवी के यहों कहने पर असुर धू बालों को हिलाता वासूं के सीना में कूट पड़ा, उसके कुछ देट्यों को पंजों की मार से, कितनों को अपने जब्रों से और कितनों को महा देट्यों को पटक पटक कर, होटों की दाड़ों से घायल करके मार डाला, उसने सीह के अपने नकों से कितने की पेट फार डाल सुना कि देवी ने धुन रोचन असुर को मार डाला है उसके सीन के सारी सारा सफाया कर दिया तो उस देटिराज को बड़ा उसका ओड़ का अपने लवा उसने चंड और मुन नामक दो महां देट्टें को आगया दी हे चंड हे मुन तुम लोग सब बहुत बड़ी सेना लेकर तो नहां जाँच देवी के जाटे पकड़कर बहुत बांद कर शीक नहां पर लेकर आओए यदि इस परकार उसके लाने में संदिय हो तो यूद में सब परकार से अस्तों समस्त असरी सेना कपरियों करके उनकी हत्या कर डालना उस तुस्टा की हत्या होने तता सी के विए म में मतामी दिवी का ध्यान करती हूँ वे रेतल में सिंगासन पर बैठ कर पढ़ते हुए तोते का मधूर सब्द शुन रही है उनके शरी कवर्ण शाम है वे अपना एक पैर कमल पर रखे हुए और मस्तब पर अज्रचन धारन करती है वे कहार कुशों की फाला धारन की कि आगया पाकर वे चंड मुन आधी देते चत्र गणी शेना के साथ अस्त्र सस्त्रों ससु सजीद हो चल दिये फिर गिरराज हिमाले के सुवन उचे सिखनों पर पहचकर उन्होंने सीपर बैठी हुए देवी पुदी का वे मंद मंद मुश्करा रही थी उन्हें देकर दे क्राल मुखी काली प्रकुत हुई जो तलवार और पाश लिये हुए थी वे मिचितर खड़ग वांधरन की वे चीते की चर्म की साड़ी पहन का नर्मॉंडों की माला से बोशी थी उनके शरीर की मास सूंग गया था कि वल हड़ियां कढ़ा चा था तिसे वे अतने भैंकर ज को चन भर में नश्ट कर दिया बेपार्शव रख्चसों अंकुर धारी महां और घंटा सहीत कितने ही हाथियों को एक ही हाथ से पकड़ कर मुह में डाल लेती थी इस परकार गोले रत सार्थी के साथ रती सेनिकों को मुह में डाल कर वे बड़े भैनक रूप से चबा डालत यthi किसी के पैरों से कोचल डालती और किसी और चाती के धबके से गिरा कर माऊ डाल द दीर एक शोटे बड़े अससातरों मों में पकड़ लेती और रूंस में बहरकर और उंको दाटों से पीस दृ vorstellen कि सारी सेना उन डाली और किसों को माऊ बगाया कोई तलबार से काठ उत हैंकर वानों की वर्सा से हजारों बांच लाया हुए चक्रों से भ्यानक नेतनों वाली देवी को अचादित कर दिया वे अनेक चक्र देवी के मुंख में समाते हुए ऐसे चान पड़े मौनों सूरे की भीतर मंडल बादनों के उधर में परवेश करें तब भेंकर गरजना करने वाले काली ने अत्यंद रोशन भर का विकर टहास किया उस समय उनके विकराल वदन से भीतर से कटिंता से देखे जा सकने वाले दातों की परवास से अत्यंद भी तलवार से घायल करके धरती पर सुला दिया महा प्रकर में चंड और मौन को मरा गया देख बढ़ने से बची हुई बाकी से ना भैसे ब्याकुल वो चारुओ और भागे तरंतर काली ने चंड और मौन का मस्तक हाथ में ले चंडिका के पाच जाकर प्रचंड अटास करत देवी तुम चंड और मौन को लेकर मेरे पास आई हो इसलिए संसार में चामिडा के नाम से तुमारी ख्याती होगी इस बरकार श्री मारकंडे पुरान में सर्वनिंग मनमंतर की कथा के अंदर का देवी माता में चंड मौन नामक बद का सात्मा अध्याय पूरा हुआ जै माता दी आद में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ श्री दुर्गा शप्शती पाट से अश्टम अध्याय रक्त बीजबद मैं अन्नीमा आदी सिध्धी मई कीड़नों से अवरित भवानी को ध्यान करती हूँ उनके श्रीर का रंग लाल है नेत्रों में करुणा लहर लहरा रही है तता हाथों में पाश अंकुछ बान और धनुख शुभा पाते हैं रिशी कहते हैं चर्णर मुन नामक देत्यों के मारे जाने तता बहुत सी सेना का संगार हो जाने पर देत्यों के राज़ा परतापित शुम्र के मन में बड़ा करोध हुआ उसने देत्यों की संपोन सेना को युद के लिए कूछ करने की आगया दे दी भैबूला आज उद्या युद नाम से 86 देत्य सेना पती अपनी सेनाओं के साथ युद के लिए प्रस्थान करें कम्मू नाम वाले देत्यों ने 84 सेना नायक अपने वहिनी से घिरे हुए यात्रा करें 50 कोटी वि अगया से सेना सहित गूँश करें कालक दोहादर नामरे और जाम सेना पत्रा करें कालक की असुर्भी युद के लिए तैयार हो मेरी आगया से तुरन्त प्रस्थान करें बैयानक शाषन करने वाला असुर रास्स सुम इस परकार आगया देश सहसरो बड़ी-बड़ी आती देख चंडिका ने अपने धनुस की टंकार से प्रित्मी और अकास के बीच भाग गुजा दिया, राजन तरंतर देम के सिही ने भी बड़े जोड़ जोड़ से दहार ना आरम कर दिया, फिर अंबिका ने घंटे के शब्द से उस धनी को और भी बढ़ा दिया, धनुस की देत्यों की सेना ने चारो और से आकर चंडिका देवी सी, तदा काली देवी को क्रोद पूर्बग घेर लिया, राजन इसी बीच असरों के विनाज सत्थ देवताओं के अभिधाय के लिए ब्रहमा, शिवकार्तिके, बिश्नु, इन आदि देवों की शक्तियां जो अत्यन प्राकरम और बल से संपन थी, उनके शरीर से निकल कर उनी के रूप में चंडिका देवी के पास गई, जिनका देवता का जैसा रूप जैसी बेश बूशा और जैसा बहान ठीक वैसा ही साद्मों से संपन हो, उनकी शक्ति असरों से युद करने के लिए आई, सबसे पहले ह कंकन पहने, मस्तक में चंडर रेखास विभूशित हुए है आप जी, कार्तिके जी की शक्ति रूपा जगदंबी का उनी के रूप धारन किये, श्रेश्ट मयूर पर आरूर हो, हाथ में शक्ति लिए देतों से यूद करने के लिए आई, इस परकार भगवान विश्नु की शक्ति गरूर पर ब्राजवान हो, शंक, चक्र, गदा, शंक, नाध, धनुष्ट और खड़क हाथ लिए वहाँ आई, अनुपम यग वारह के रूप में धारन करने वाले श्रीहरी जो शक्ति हैं, वह भी वारह शरी धारन करके वहां उपस्तित हुई, नार सिंग सक्ति भी मिनर सिंग के नाम से शरीर धरन करके वहां आई, उनकी गर्दन के बालों के जटके से अकाश के तारे विखर पड़ते थे, उनके भी सहस्त ने थे, इंद्र जैसा रूप था, वैसा ही उनका भी था, तदंतर उन देव सक्तियों से घीरे हुए महा देवी जी ने चंडिका स कहा मेरी परसंता के लिए तुम शीक रही इन असरों का संगहार करो, तब देवी के शरीर से अत्यान भ्याना को और परम उग्रचंडिक शक्ति प्रकट होडी जो सैक्रो की दड़ियों की भाती आवाज करने लगी, उस आप राजिता देवी ने धुमिल जटा वाले महा दे जिससे कहा भगवन, आप शुम निशुम के पास दूद मन कर जाएए और उस अत्यान घरवीले दानव शुम और निशुम दोनों से कहिए, साथ ही उनके अत्रिक जो भी दानव युद के लिए वहाँ पस्तित हो, उनको भी एसंदिस दीजिए, देवी तुम जीबित रहना नियुक्त किया था, इसलिए वह शिब दूती के नाम से भी संसार में विख्यात हुई, बे महादेतियों भी भगवान शिब के मुझ से देवी के बचन सुनकर क्रोद में भर गए और जहां कात्यानी विराजमान थी उसक्यों और बड़े तरंतर वे देटे अर्मश्य भर क पहले ही देवी के उपर बान, शक्ति और रिष्टी आधी अस्त्रों की वर्षा करने लगे, तब देवी नेवी खेल-खेल में ही धनुश की टंकार और छोड़े हुए बड़े-बड़े बानों द्वारद्यत्यों के चलाय हुए बान शूल, शक्ति और वर्ष्टों को उनकी आगे ओकर शत्रों को शूल से प्रहर से विदिन करने लगी और खडग वांग से उनका कचुमर निकालती हुए रन भूमिय में विचारने लगी ब्रहमा जी बेजिस्चिच और दोड़ती उसी उसी और कमंडलू का जल चड़कर शत्रों के ओज और प्रक्रम को नश् विच्णवी ने चक्र से अत्यंत क्रोध में भरी हुई कुमार करतिके की शक्ती ने शक्ती से देत्यों का संगहार आरम कर दिया इंदर शक्ती ने वजब प्रहर करके विदिन हो शेक्रों देते दानवरक्त की धारा बहाते वे पिर्थमी पर सो गए वारही शक्ती चित कितनों को अपनी थूतन की मार से नश्च कर दिया दानों के अगर भाग से कितनों की छाती छेट डाली कितने ही देते उनकी चक्र की चोड से विदिन हो गिर पड़े नर सिंगी भी दूसरे दूसरे महादित्यों को अपनी नक्खों से विदिन करके खात और सीहिनात से दिशाओं रकास को गुंजा देती। युद शेज में विचरने लगी। कितने ही असुर शीवदूती के प्रचन अटाहस से अत्यम भैवीत हो प्रित्मी पर गिर पढ़ते। गिरने पर उन्हें शीवदूती ने उस समय अपना ग्रास बना लिया। इस परकार क्रोध में भरे हुए मातरे गड़ों को नाना परकार के उपायों से बड़े-बड़े असनों का मर्दन करते देख देते सानी के भाग खड़े हुए। मातरे गड़ों से प्रीत युद से भागते देख रक्तवीज नामक महादेते क्रोध में भढ़का युद करने के तब एंद्री ने उनकी अपने वज्र से रक्त वीच को मारा वज्र से घायल होने पर उसके शरीर से बहुत सारा रक्त चुने लगा और उसी के समान बहुत सारे प्राकरम वाले युद्धा उत्पन होने लगे उसके शरीर से रक्त की बूंदे गिरती उतने ही पुरुश उत् वे रक्त सुथपन होने के करण पूर से भी आत्यां ध्हेंकर सहस्रों का प्रहार करते हुए वहां मातरगड़ों के साथ घोर युद करने लगे पूर्य वच्छ के प्रहार से जब उसका मस्ताग घायल हो गया तब रक्त बहने लगा और उससे हजारों पूरुशत पन हो गया बैशनवी ने युद में रक्त बीच पर चकर का प्रहार किया और एंद्री ने उस देते सिन मारही ने खड़क से और महिशवररी ने से महादते रक्त मीच को घायल किया रोध में भरे हुए उस महादते रक्त बीच ने जात्त बहत हो गया उन उन देवताओं को बड़ा भैवा देवताओं को दास देख चंडीके ने काली से शिर्ता पूर्व कहा चमुडे तुम अपना मुख और भी फैला होता था मेरे रक्त पात से गिरने वाले शक्ति बिंदूओं और उनसे उत्पन होने वाले महादेत्यों को तुम अपने इस उत उत्पन नहीं होगे काली से यों गयकर चंडीका देवी ने सूल से रक्त पीज को मारा और काली ने उसके अपने मुख में उसका रक्त ले लिया तब उसने वहाँ चंडीका पर गदा से प्रहार किया किन्तो उस गदा पात ने देवी को तनिक भी वेदना नहीं पहुचाई रक्त पीज के घाहल सरीर से बहुत सरा रक्त गीरा तयों ही वे अपने मुख में लिया रक्त गिरने से काली के मुख में जो वहाँ दा तो उत्पन हूए उन्हें काली ने खा लिया और रक्त बीच का रक्त भी पी लिया तदंतर देवी ने रक्त बीच को जिसका रक्त चमुंडा ने पी लिया वज बान खड़क तरिश्टी आदी से माड डाला राजन इस परकार शास्त्रों के समुदाय से आहाद एम रक्त हीन हुआ महादेत रक्त बीच पिर्थमी पर गिर बढ़ा नरेश्वर इससे देवताओं को अनुपम हर्ष की प्राप्ती हुई और मात्रिगण उन अचरों के रक्त पान की मद से उदत साहो नित्ते करने लगा इस परकार श्री मारकंडे पुराण में सर्वनिक मनमंतर की कथा के अंतरगर महादे देवी महात्त में रक्त बीच नामक बद आठमा अध्याय पूरा हुआ नवम अध्याय निश्व में बद मैं अर्धनारी श्वर के श्री विग्रह की निरंतर शर्ण लेती हूँ उनका वर्ण बंदू पुषप और सुवर्ण के समान रक्त पीत मिश्रित हैवे अपनी बुजाओं में सुंदर अक्षमाला पास अंकुष और बरद मुद्रा धरन करती है अर्धन उनका अगुशा ने तथावत तीन इत्रों से सुचोवी थे राजा ने कहा भगवन आपने रक्त पीच के बद से समन्द रखने वाली देवी चरितर का ये अद्बूत माता मुझे बदलाया है अब रक्त पीच के मारे जाने पर अत्यन क्रोध में भरे हुए शुंब और निशुम ने जो कर्म किया उसे मैं सुनना चाहता हूँ रिशी कहते हैं राजन युद में रक्त बीच था अन्य देत्टों के मारे जाने पर शुम और निशुम के क्रोध की कोई सीमाना रही अपने विशाल सेना इस परकार मारी जाते देख शुम अर्मश में भरकर देवी की और दोड़ा उसके साथ असरों की प्रधान सेना थी उस मेकों की भाती बाणों की बढ़शा बिस्टिक कर रहे थे उन दोनों की चलाएवे वाणों को चंडिका देवी ने अपने बाणों के समूं से तुरंध ही काड़ डाला और शुम और शुम ने तीकी तलवार रता चमक्ती हुँ ढाल लेकर देवी की स्रेश वाहन सी के पहर किया अपने बाहन को चौट पहुचने पर देवी ने शुप प्रनामक वान से शुम की स्रेश तलवार तुरंध ही काड़ डाली और उसकी ढाल खोबी जिसके आठ चांज जड़े वेदे खंड खंड कर दिया ढाल और तलवार की कड़ जाने पर उस असुर ने शक्ती से मार कर चोण कर दिया तब उसने गदा कुमा कर चंडी के ऊपर चलाई परम्तु वह भी देवी के तृशुर से कटकर भस्मों के तो इंदर देते राज शुम को फरसा हाथ में लेकर आते देख देवी ने बान समों से घायल कर धर्दी पर सुला दिया उस भैंकर पराकर्म भाई निशुम के धरासाई हो जाने पर शुम को बड़ा क्रोध वा और अमिका का बद करने के लिए आगे बड़ा रत पर बैठे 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 ही उत्तम अयुदों से शुवित अपनी बड़ी बड़ी आठ अन्पम भुजाओं से समुचे आकाश को धकर वे अद्बू श मर्दन चूर हो जाता था अकास्ट प्रित्मी और दसो दिशाओं में गुज गया फिर काली ने अकास्ट में उचल कर अपने दोनों हाथों से प्रित्मी पर आगात किया उसे ऐसा भेंकर शब्द हुआ जिसे पहले कभी नहीं हुआता तत पचास शिव दूती ने देत्यों के लिए अमंगल जनक अत्ताहस किया इन शब्दों को सुनकर समस्त असुर थर्रा उठे किन्तु शुम को बड़ा करोद हुआ उस समय देवी ने जब शुम को लक्ष करके कहा कि ओ दुरातमा खड़ा रहे तब यकास में खड़े विदेवता बोल उठे जय हो जय हो शुम न उसकी पर्तिधुनी से वजरपात के समान भेंकर शब्द वज़े से अन्य शब्द शब्दों को जीत लिया शुम के चलाए हुए बाणों ने देवी के चलाए हुए बाणों ने शुम ने अपने भेंकर वाणो दौरा से को हजाज तुकड़े कर दिये तब तब रोद में भरी होई चंडिका ने शुम को शूल से मारा उसके आगात से मुर्चित हुए प्रित्मी पर गिर पड़ा इतने में ही निशुम को चेतना हुई और इसने धनुश हाथ में लेकर बाणो दोरा देवी काली और सी को गायल कर दिया फिर उस देते राज ने दस हजार बाहें बना आते ही चंडिका ने तीखी धारवारी तलबार से इसके गदा को शीगर ही काल डाला ता उसने शूल हाथ में ले लिया देवदाओं को पीड़ा देने वाला शुम को शूल हाथ में लिया आते देख चंडिका ने वेक से चलाय हुए अपने शूल से उसकी च्छाती चिटड डाला फिर तो वे प्रित्मी पर गिर पड़ा तंतर सी ने अपने दाड़ों से असरों की गर्दन को चल कर खाने लगा ये बड़ा भेंकर दिरिश्था उधर काली और शिव्दूती ने भी अन्ने देत्नों का भक्षन करना आरम कर दिया कुमारी की शक्ति से विद्यन हो कितन कितने ही महादेते नस्ट हो गए ब्रामनी के मंत्र पूत जल से निस्टेज हो कितने ही भाग खड़े वे कितने ही दैते महिशरी की तिशूर से चिंद भीन हो दरासाई हो गए बाराई के थुद्धन से अगास से कितनों को प्रत्मी पर कच्चुमा निकाल डाला वैशनवी ने भी अपने चक्र से दानों के टुकड़े टुकड़े कर डाले एंद्री ने हाथ से छूटे हुए वजर से भी कितने ही प्राणों से हाथ धू बैठे कुछ असुर नश्ट हो गए कुछ उस महायुद से भाग गए ता कितने ही काले शिव्रूतियों और सीके ग्रास बन इस प्रकार श्री मारकंडे पुरान में सार्वनिक मनमंतर की कथा के अंतरगर देवी महातर में निशुम बदनामक नवा अध्याय पूरा हुआ